GURUKUL CLASSES के ऑनलाइन ऐप पर आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने प्रकाश के अपवर्तन का अध्ययन किया था, जिसमें हमने पाया कि प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मूल पथ से विचलित हो जाती है। यह घटना कहलाती है प्रकाश का अपवर्तन। वह माध्यम जिसमें प्रकाश तेज चलती है विरल माध्यम कहलाती है, जिसमें प्रकाश कम तेज चलती है अर्थात जिसमें प्रकाश की चाल कम होती है, अपेक्षाकृत कम होती है, कहलाती है सघन माध्यम। अपवर्तन के दो नियम हैं, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक तल में होते हैं। और दूसरा, आपतन कोण की ज्या अपवर्तन कोण की ज्या के अनुपात निश्चित होता है। इसे स्नेल के नियम के नाम से भी जाना जाता है। साइन आई बट्टे साइन are स्थिरांक, और इस स्थिरांक को हमने इसमें डिफाइन किया टर्म को अपवर्तन के लिए कि पहले माध्यम का किरण कहलाती है आपतित किरण, दूसरे माध्यम का किरण अपवर्तित किरण। वह सतह जो दोनों माध्यम को अलग करती है अप-, अपवर्तक सतह, जिस बिंदु पर प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है आपतन बिंदु, आपतन बिंदु पर डाला गया लंब अभिलंब, अभिलंब और आपतित किरण के बीच का कोण आपतन कोण, अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच का कोण अप-, अपवर्तन कोण। तो साइन आई बट्टे साइन are बराबर स्थिरांक। यहाँ पर एक टर्म को हमने डिफाइन किया स्नेल के नियम से, अपवर्तनांक। यह दो प्रकार के होते हैं, निरपेक्ष अपवर्तनांक, शून्य में प्रकाश की चाल और किसी माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात अपवर्तनांक कहलाती है। यह दो प्रकार के होते हैं, पहला निरपेक्ष अपवर्तनांक, दूसरा तो निरपेक्ष अपवर्तनांक जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो दुनिया में सबसे कम अपवर्तनांक हवा का माना गया, शून्य का, निर्वात का एक, और सबसे अधिक हीरा का दो दशमलव चार दो। दुनिया में अन्य सभी पारदर्शी पदार्थ का जो अपवर्तनांक होगा वह एक से दो दशमलव चार दो के बीच में ही वैरी करेगा। अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता, यह विमाहीन राशि होता है, अर्थात अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होगा चूंकि यह अनुपात है। इसी प्रकार हम लोग सापेक्षिक अपवर्तनांक को निकालते हैं कि दो माध्यमों के अपवर्तनांकों का अनुपात कहलाता है सापेक्षिक अपवर्तनांक। तो सापेक्षिक अपवर्तनांक तो इस आधार पे हम लोग अपवर्तनांक में देखते हैं, जिसका अपवर्तनांक अधिक होगा कहलाएगा सघन माध्यम, जिसका अपवर्तनांक कम होगा उसे हम लोग कहते हैं विरल माध्यम। तो इस तरह से हमने अपवर्तन की घटना को पूर्ण रूपेण समझ चुके थे पिछले दो लेक्चर में, पिछले दो वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग देखते हैं, चर्चा करते हैं क्या इस प्रकाश के अपवर्तन का हमारे दैनिक जीवन में कोई उपयोग है या नहीं। क्या हमारे दैनिक जीवन में भी ऐसी कोई घटनाएँ होती है जहाँ पे हम लोग प्रकाश के अपवर्तन को अनुभव करते हैं? जी हाँ, एकदम होती है। अगर आप गौर करेंगे, जब कभी कांच का या कोई सी भी गिलास, पानी में जब हम छड़ को देखते हैं, किसी सीधे छड़ को, तो आप गौर करिएगा कि अगर आप पानी हटा दें तो वह आपको सीधा नजर आएगा, और जब हम उसमें पानी डाल देते हैं तो वह छड़ आपको टेढ़ा नजर आएगा। तो पूछेगा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक बनता है यहाँ से कि पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है क्यों, पानी में रखा छड़ टेढ़ा प्रतीत होता है क्यों? तो हमारा जवाब होगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। जैसा कि हम चित्र में देख रहे हैं कि जब प्रकाश की किरण इसके तली से निकलेगा तो वो यहाँ पर आने के बाद यहाँ तक माध्यम जल है, पानी है, जो कि सघन माध्यम है, और यहाँ पर बाहर में हवा क्या है, विरल माध्यम है। अर्थात प्रकाश जो है वह सरल माध्यम, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, तो निश्चित रूप से अभिलंब से दूर हटेगी, और दूर हटेगी तो यह इधर लेगी। चूँकि हम लोग के जो देखते हैं वह प्रकाश को सरल रेखा में चलते हुए देखते हैं, सरल रेखा में गमन करती है, तो हमें प्रतीत होगा कि ये यहाँ से आ रही है। परिणाम स्वरूप छड़ का जो इंड यहाँ पर है, छड़ का अंत, वह हमको यहाँ दिखेगा, जिस कारण से पानी में रखा छड़ हमको टेढ़ा प्रतीत होता है। तो याद रखेंगे, प्रकाश के अपवर्तन का पहला उदाहरण है पानी में रखा छड़ टेढ़ा प्रतीत होता है। अर्थात पूछा जाएगा क्वेश्चन कि पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है क्यों? हमारा जवाब होगा प्रकाश के अपवर्तन के कारण। चूंकि पानी सघन माध्यम है और हवा विरल माध्यम है, प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, जिस कारण से हमें पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आती है। तो पहला क्वेश्चन आपका हो गया, पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है क्यों? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। पानी सघन माध्यम है, हवा विरल माध्यम है। प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, जिस कारण से पानी में रखा छड़ हमें टेढ़ा प्रतीत होता है। दूसरा, पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा प्रतीत होता है। ऐसा क्यों होता है? तो आप सिक्का रखिए तली में और फिर उसमें पानी डालिए तो वह सिक्का आपको दूसरे जगह नजर आएगा, थोड़ा सा ऊपर नजर आएगा। इसका भी कारण क्या है? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। जब पानी तली से जो सिक्का से प्रकाश की किरण निकलती है वह पानी के सतह पर आने पर पानी पुनः सघन माध्यम है और बाहर में हवा विरल माध्यम है, तो जब यह किरण यहाँ आती है तो निश्चित रूप से अपने मूल पथ से अभिलंब से दूर हट जाती है, जिस कारण से यह हमें सीधा अगर देखें तो यहाँ से आती हुई प्रतीत होती है तो सिक्का जो अपने वास्तविक स्थान है वहाँ से ऊपर उठा प्रतीत होती है। तो दूसरा कोई उदाहरण है प्रकाश के अपवर्तन का कि पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा प्रतीत होता है। क्यों? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। पानी सघन माध्यम है और हवा विरल माध्यम है। प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, जिस कारण से पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा हुआ प्रतीत होते हैं। तीसरा, नदी की गहराई कम मालूम पड़ती है। सेम लॉजिक यहाँ पर भी है कि जल सघन माध्यम है और हवा विरल माध्यम है। जब प्रकाश की किरण गहराई से निकलती है, पानी के तट सतह पर आती है, तो वहाँ पर वह निश्चित रूप से अभिलंब से दूर हटती है, जिस कारण से वह हमको अगर सीधा लाइन खींचे तो वह कुछ ऊपर से आती हुई दिखाई देगी और वही हमको लगेगी आभासी गहराई। इसीलिए पानी में उतरने से पहले आप आँखों से देखकर यह जज नहीं कर सकते कि पानी की गहराई कितनी है। इसलिए पहले बहुत सारे लोगों ने, बहुत सारी वेदों पुराणों में भी चर्चा है कि पानी का अंदाज़ा आपको आसानी से ऊपर से, क्योंकि हम जो देखते हैं वह वास्तविक गहराई नहीं होती है, वह वास्तविक गहराई से कम होती है। और बाढ़ सब के समय में अगर आप अंदाज लगाकर उसमें जा रहे हैं तो निश्चित रूप से यह खतरा हो सकती है। तो इसलिए उस समय हमारे जो बुजुर्ग व्यक्ति हुआ करते थे वो लाठी का इस्तेमाल करते थे, इससे पानी का गहराई का पता आसानी से चल जाता था, तब अपना पाँव रखते थे। इससे क्या होता है कि खतरा काफ़ी हद तक कम हो जाती है। तो यह तीसरा है कि नदी की गहराई वास्तविक गहराई से कम मालूम पड़ती है। क्यों? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। क्यों? तो पानी सघन माध्यम है और हवा विरल माध्यम है। प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है, जिस कारण से नदी की गहराई कम मालूम पड़ती है। इसी प्रकार आप और भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। चाशनी में रखा रसगुल्ला छोटा प्रतीत होता है, क्यों? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। क्यों? तो चाशनी में भी पानी का है तो चाशनी सघन माध्यम है और हवा विरल माध्यम है। जब वह निकलती है निश्चित रूप से आप अनुभव कर सकते हैं कि जब वह नीचे डूबा रहेगा तब और जब बाहर निकलते हैं तब, दोनों के साइज में अंतर प्रतीत होता है प्रकाश के अपवर्तन के कारण। तो प्रकाश जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अपने अभिलंब से दूर हट जाती है, जिस कारण से ऐसा घटनाएँ आपको जीवन में देखने को मिलती है। तो पहला घटना हो गया, पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है, पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा प्रतीत होती है और नदी की गहराई कम मालूम पड़ती है। क्वेश्चन तीन, आंसर एक, प्रकाश के अपवर्तन के कारण पानी सघन माध्यम है, हवा विरल माध्यम है। प्रकाश जब भी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है अपने अभिलंब से दूर हटती है, जिस कारण से पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है, नदी की गहराई कम मालूम पड़ती है, पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा प्रतीत होती है।
तो क्वेश्चन तीन आंसर एक ही, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। या आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछे जा सकते हैं कि प्रकाश के अपवर्तन का कोई उदाहरण दीजिए, तो पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है, पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा प्रतीत होती है, नदी की गहराई कम मालूम पड़ती है। क्वेश्चन तीन आंसर एक निश्चित रूप से याद कर लेंगे और आपके स्टडी मटेरियल में दिए हुए हैं, उसको बढ़िया से पढ़िएगा, फिगर के साथ कॉपी पर अपने नोटबुक पर तैयार करिएगा। तो पानी में रखा छड़ टेढ़ा नजर आता है, पानी में रखा सिक्का ऊपर उठा प्रतीत होता है, नदी की गहराई कम मालूम पड़ती है। प्रकाश के अपवर्तन के कारण प्रकाश के लिए पानी सघन माध्यम है और हवा विरल माध्यम है। प्रकाश जब भी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी, अभिलंब से दूर हटेगी, जिस कारण से ये घटनाएं हमें देखने को मिलती है। धन्यवाद।